नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं डॉक्टर सोनवीर सिंह, राजकीय पॉलिटेक्निक जानसठ मुजफ्फरनगर से चैनल में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, कल से आपकी सेमेस्टर परीक्षाएं प्रारंभ होने जा रही हैं, तो पहले तो आप सभी को मेरी तरफ से बहुत-बहुत शुभकामनाएं कि आप अपनी परीक्षा में अच्छे अंकों के साथ में उत्तीर्ण हों। दोस्तों, आज ऑप्टिकल फाइबर कम्युनिकेशन में हम आपके एग्जाम के लिए क्वेश्चन पेपर्स पर डिस्कस करेंगे। लास्ट ईयर के क्वेश्चन पेपर्स देखेंगे, कौन-कौन से क्वेश्चंस एग्जाम में आए हैं, कौन से क्वेश्चंस इंपोर्टेंट हैं। उसके बाद देखेंगे कौन-कौन से टॉपिक्स ऐसे हैं जिन पे कि हमें बहुत अच्छे से तैयार करना है पिछले लास्ट ईयर, लास्ट फोर इयर्स के ट्रैक रिकॉर्ड्स को देखते हुए, क्योंकि ये सब्जेक्ट ऑप्टिकल फाइबर इंजीनियरिंग के नाम से 2016 में इंट्रोड्यूस हुआ था, आया था सबसे पहले सिलेबस में, रिवाइज सिलेबस में। तो 2016 से इसकी परीक्षा लगातार हो रही, तो 16, 17, 18 और 19, ठीक है, 20 का पेपर इस समय आप दे दोगे सेमेस्टर में। तो 4 साल के पेपर हमारे पास अवेलेबल हैं, हम उन्हीं सभी, अ, ईयर के पेपर्स का वन बाय वन डिस्कस करेंगे, देखेंगे कौन-कौन से क्वेश्चंस आए हैं। तो सबसे पहला जो है वो that is, अ, 2019, सबसे लेटेस्ट जो पेपर है वो 2019 का है। 2019 में सबसे, अ, लेटेस्ट पेपर हुआ है अभी तक, और 2020 का पेपर आप इस समय दोगे। तो 2019 में सबसे पहले तो कोई भी क्वेश्चन पेपर करने से पहले कुछ बातें हमें विशेष रूप से ध्यान रखनी है। जैसे जो भी पेपर आप देख रहे हैं, जो पेपर आपको मिल रहा है, तो पहले तो ये श्योर हो लें कि वो पेपर आपको ठीक से मिला है कि नहीं मिला है। क्लासरूम के अंदर जो भी पेपर आपको डिस्ट्रीब्यूट किया गया है उसे अच्छे से चेक कर लें, उसका टाइटल चेक कर लें, कोड चेक कर लें कि वो सब्जेक्ट आपका, हाँ, जो पेपर है वो जो आपको मिलना चाहिए वही है, या जिसकी परीक्षा आप देने आ रहे हैं वही है, ठीक है। क्योंकि एक ही साथ कई कई, अ, सब्जेक्ट की परीक्षाएं भी होती हैं डिफरेंट ब्रांच की, तो क्लासरूम के अंदर हो सकता है किसी और ब्रांच के बच्चे आपके साथ बैठे हो तो उनका कोई दूसरा पेपर हो और बाई चांस वो आपको इंटरचेंज हो जाए। तो पहले परीक्षा में अच्छे से क्वेश्चन पेपर को देख लें। उसके बाद जो सेकंड जो चीज होती है इंपॉर्टेंट, that is जो नोट्स लिखा रहता है, कुछ इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस होते हैं पेपर पर, वो जरूर देख लें। क्वेश्चन पेपर आपका 2.5 घंटे का होता है, ठीक है। इसके साथ साथ मैक्सिमम मार्क्स 50 का है, यानी कि 10-10 मार्क्स के 5 क्वेश्चंस होते हैं, ठीक है। मिनिमम मार्क्स आपको 17 चाहिए होता है पास होने के लिए। उसके बाद आप तो सबसे पहले हम क्वेश्चन पेपर में जो भी इंस्ट्रक्शंस हों उसको सबसे पहले पढ़ेंगे। जैसे सबसे पहला इंस्ट्रक्शन है अटेम्प्ट ऑल क्वेश्चंस, यानी सारे क्वेश्चंस हमें <clears throat> attempt करने हैं। There is, that means there is no separate choice. अगर 5 क्वेश्चन है तो पांचों क्वेश्चन हमें अटेम्प्ट करने हैं। इंटरनल चॉइस क्वेश्चन के अंदर हमें दी हुई है, दी हुई है।
देन सेकंड है, students are advised to specially check the numerical data of question paper in both version, यानी कि न्यूमेरिकल डेटा को आपको अच्छे से चेक कर लेना है, हिंदी वर्जन में भी इंग्लिश वर्जन में भी, दोनों में डिस्क्रिपेंसी भी हो सकती है। If there is any difference in Hindi translation और any question, the student should answer the question according to the English version. यानी ऐसा हो सकता है कि हिंदी में कुछ और, अ, दिख रहा हो आपको, कुछ टाइपिंग मिस्टेक्स हो, इंग्लिश में कुछ हो, तो दोनों में अगर कोई डिफरेंस होता है तो सही जो माना जाएगा वो इंग्लिश वाला माना जाएगा, तो इंग्लिश से आपको उसे कंसीडर करना है। Use of paper and mobile phones by the student is not allowed, sorry pager, pager तो इस समय तो अवेलेबल ही नहीं होता है, मतलब यूज नहीं करते, but mobile phone are not, uh, allowed in the classroom, तो मोबाइल फोन आपको लेके नहीं जाना, उसे आप घर पर पहले से ही छोड़ के जाएं। ये मेन इंस्ट्रक्शंस हैं आपके लिए। देन उसके बाद क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने से पहले एक बार सभी क्वेश्चनों को आप अच्छे से रीड कर लें, ठीक है। क्वेश्चन, पांच क्वेश्चन तक पूरे पेपर को आप एक बार अच्छे से रीड कर लें और उसमें ये देखें कि कौन-कौन से क्वेश्चन ऐसे हैं जो आपको बहुत अच्छे से आते हैं। तो सबसे पहले आप उन क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करें जिनको आप बहुत अच्छा आंसर कर सकते हैं, ठीक है। दैट मीन्स जो आपको बहुत अच्छे से आते हैं उन क्वेश्चंस को आप सबसे पहले, अ, अटेम्प्ट करेंगे। ज्यादातर बहुत से स्टूडेंट ऐसे होते हैं ये सोचते हैं क्वेश्चन नंबर वन है तो सबसे पहले हमें वन का आंसर देना है, उसके बाद टू का देना है, फिर थ्री का देना है। तो ऐसा नहीं करना आपको। आपको जो क्वेश्चन सबसे पहले अच्छे से आता है पहले आप उसको अटेम्प्ट करें, उस पर टाइम इन्वेस्ट करें, देन उसके बाद सेकंड चॉइस रखें कि सेकंड नंबर पर जो थोड़ा उसे कम आता है, इस तरह से आप अपना प्रीफरेंस रखें। कुछ स्टूडेंट ऐसे भी होते हैं जो क्वेश्चन नंबर वन अटेम्प्ट करते हैं, उसके बाद टू उनको नहीं आता, कुछ मिसिंग है तो टू के लिए जगह छोड़ देते हैं, फिर थर्ड स्टार्ट कर देते हैं जगह छोड़ के, फिर थर्ड के बाद मान लीजिए फोर्थ नहीं आता तो फोर्थ के लिए जगह छोड़ देते हैं, फिफ्थ स्टार्ट कर देते हैं। तो ऐसा नहीं करना आपको। क्वेश्चन वन है, अगर क्वेश्चन नंबर वन के बाद आपको थर्ड आता है, टू नहीं आता, तो आप वन के तुरंत बाद थर्ड स्टार्ट कर दीजिए। बट ये है कि हर एक क्वेश्चन पे आप उस पर, आ, आंसर, आ, क्वेश्चन पे, आ, जो क्वेश्चन नंबर है वो जरूर अच्छे से पेस्ट करें, ठीक है, वो अच्छे से पेस्ट करें उसको, इसका ध्यान रखना है आपको कि, अ, क्वेश्चन नंबर गलत ना हो जाए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर का विशेष ध्यान रखना है। जनरली क्या होता है, कभी-कभी बच्चे जो है क्वेश्चन, अ, मतलब करते हैं तो वो क्वेश्चन नंबर गलत डाल देते हैं, तो वो ना होना चाहिए, ठीक है। तो ये दो तीन इंस्ट्रक्शंस हैं। पहला फर्स्ट क्या है, रीड क्वेश्चन पेपर केयरफुली, पूरे क्वेश्चन पेपर को रीड करना है आपको पहले। देन सेकंड नंबर पे आपको उन क्वेश्चंस को सिलेक्ट करना है जिनको आप बहुत अच्छे से जानते हैं, पहले उनको आपको आंसर देना है। थर्ड नंबर पे ये ध्यान रखना है, एक क्वेश्चन के बाद दो दूसरे क्वेश्चन के बीच में कोई स्पेस नहीं छोड़ना, कोई स्पेस आपको खाली नहीं छोड़ना है। ज्यादातर बच्चे करते हैं कि एक क्वेश्चन के बाद, आ, मान लीजिए फर्स्ट क्वेश्चन अटेम्प्ट किया, अगर उन पर सेकंड का जवाब नहीं आता है तो वो थर्ड करते हैं, तो थर्ड के लिए सेकंड के लिए जगह छोड़ देते हैं, तो स्पेस आपको नहीं छोड़ना बीच में, ठीक है, ये विशेष ध्यान रखना है। और फोर्थ नंबर पर ये है no need to the sequence, यानी आपको क्वेश्चनों को अटेम्प्ट करने के सीक्वेंस को फॉलो करने की आवश्यकता नहीं है। ऐसा जरूरी नहीं है क्वेश्चन नंबर वन के बाद टू ही अटेम्प्ट करना है, देन थ्री करना है, ठीक है। आप अकॉर्डिंगली उसको अटेम्प्ट कर सकते हैं जैसे आपको आता है, ठीक है। Is it clear? तो ये चार पांच चीजों का आपको विशेष ध्यान रखना है। उसके बाद नेक्स्ट जो आपको इंपॉर्टेंट चीज है कि क्वेश्चन नंबर का जो आपको जवाब देना है वो आपको अकॉर्डिंग टू मार्क्स, कितने मार्क्स का क्वेश्चन है, वो पांच नंबर में क्वेश्चन है या दस नंबर का क्वेश्चन पूछा जा रहा है या ढाई नंबर में है, ठीक है। कभी-कभी ऐसा होता है कि एक पार्ट के अंदर भी दो सब पार्ट होते हैं, तो पांच नंबर भी दो पार्ट <clears throat> दो पार्ट में डिवाइड हो जाता है, तो ढाई ढाई मार्क्स का क्वेश्चन हो जाता है। तो हमें अकॉर्डिंग टू मार्क्स उसकी लेंथ का और उसकी कवरेज को ध्यान में रखना है कि कितना हमें उसको कवर करना है, ठीक है। कभी-कभी ऐसा होता है जैसे आपको मान लो फर्स्ट नंबर पे आप कोई क्वेश्चन अटेम्प्ट करते हैं और आपको बहुत अच्छे से वो क्वेश्चन आता है, तो ऐसा नहीं है बहुत अच्छा आता है तो आप बहुत कुछ उसमें लिख दें। अकॉर्डिंग टू मार्क्स अगर आप पांच नंबर में आंसर कर रहे हैं तो पांच नंबर के अकॉर्डिंग ही आपको उसमें लिखना है। उसका डायग्राम है, डायग्राम बनाइए और उसके थोड़ा सा उसके बारे में डिस्क्रिप्शन और एक्सप्लेनेशन दे दीजिए, ठीक है। लेकिन दस नंबर में तो आपको थोड़ा सा और ज्यादा उसमें लिखना पड़ेगा। तो इन चीजों का विशेष ध्यान रखना है कि मार्क्स के अकॉर्डिंग आपको आंसर करना है। ज्यादातर स्टूडेंट ऐसे करते हैं, कोई क्वेश्चन बहुत अच्छा आता है तो वो उसमें बहुत ज्यादा लिख देते हैं, ठीक है। लेकिन आप ये ध्यान रखें कि कभी भी आपको मैक्सिमम मार्क्स से ज्यादा नहीं मिल सकता। अगर पांच नंबर का क्वेश्चन है तो पांच नंबर ही आपको उसमें मैक्सिमम मिल सकते हैं, तो उसमें अननेसेसरी ज्यादा कंटेंट लिखने से कोई फायदा नहीं है, आपको टाइम की वेस्टेज है, ठीक है। ये विशेष ध्यान रखना है। तो आइए अब हम चलते हैं, let's start with the questions. 2019 में जो आपका पहला क्वेश्चन था, answer any two parts of the following. तीन हमें इसमें क्वेश्चन दिख रहे हैं ए बी सी, जिसमें से दो का हमें आंसर देना है और फाइव नंबर ईच क्वेश्चन है, यानी हर एक क्वेश्चन पांच नंबर का है। तो explain wave propagation in optical fibre, give advantage, advantages, limitations of optical fiber communication, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन में आपको क्या करना है, वेव प्रोपोगेशन ऑप्टिकल फाइबर के अंदर कैसे होता है उसको आपको एक्सप्लेन करना है, ठीक है। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव, जैसे हमने बताया था कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव के रूप में वेव प्रोपोगेट करती है, तो वेव प्रोपोगेशन कैसे होता है ये आपको ऑप्टिकल फाइबर में इसमें एक्सप्लेन करना है। तो जो भी उसका डायग्राम वो बनाएंगे आप उसमें, ठीक है, और उसके अलावा आप जो भी उसकी एक्सप्लेनेशन है वो उसे करेंगे। बहुत शॉर्ट में लिखना है क्योंकि वेव प्रोपोगेशन आपको देखिए पांच नंबर का ये क्वेश्चन है जिसमें आपको वेव प्रोपोगेशन भी आंसर देना है, इसके साथ साथ एडवांटेजेस एंड लिमिटेशंस भी देनी है। तो बहुत ज्यादा डिटेल में वेव प्रोपोगेशन को आपको नहीं जाना। एडवांटेजेस ऑप्टिकल फाइबर की कम्युनिकेशन की क्या होती है और क्या उसकी लिमिटेशंस हैं, ये आपको डिस्कस करना है, ठीक है। तो पांच नंबर के अकॉर्डिंग यहाँ से आप इसमें डिस्कस करेंगे। देन सेकंड जो क्वेश्चन है that is discuss type of optical fibre and their modes, ठीक है। ऑप्टिकल फाइबर को हमें टाइप्स बताना है, ठीक है, और कौन-कौन से उसमें मोड्स होते हैं, जैसे हमने TE mode, transverse electric field, transverse magnetic field और टीईएम मोड, ये डिफरेंट मोड्स हमने पढ़े थे, तो आपको उनके मोड्स को बताना है और ऑप्टिकल फाइबर में टाइप्स बताने हैं। तो ये पांच नंबर में है, तो मोड्स में तीन मोड मान लीजिए आप दे रहे हैं, तो बहुत छोटा छोटा थोड़ा थोड़ा उसके बारे में लिखेंगे कि क्या इनका मतलब है, और उसके साथ साथ ऑप्टिकल फाइबर को टाइप्स को डिस्कस करना है।
थर्ड जो क्वेश्चन है that is explain principle, characteristic and construction of LED. यानी कि एलईडी के बारे में आपको प्रिंसिपल लिखना है, एलईडी कैसे काम करती है, लाइट एमिटिंग डायोड, ठीक है। ऑप्टिकल सोर्सेज के अंदर हमने क्वेश्चन पढ़ा, पढ़ाया था आपको एलईडी को, आ, तो एलईडी और उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है, वो कैरेक्टरिस्टिक का अध्ययन करना है और उसकी एलईडी का कंस्ट्रक्शन, ठीक है। तो ये आपको 5 नंबर में देना है, तो बहुत ज्यादा डिटेल नहीं लिखना। एलईडी का आप कंस्ट्रक्शन में आपका उसका डायग्राम बनाएँ, उसका प्रिंसिपल कैसे वो काम करती है, उस कैसे लाइट उसमें से एमिट होती है in the form of photons, वो आपको बताना है, और देन उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स, कैरेक्टरिस्टिक ड्रॉ कर दीजिए और थोड़ा सा उसके बारे में लिख दीजिए, क्योंकि 5 नंबर का क्वेश्चन है तो बहुत ज्यादा डिटेल में नहीं जाता, जाना, क्योंकि इसी क्वेश्चन को अगर ये explain principle characteristic construction of LED, तो इसे 10 नंबर में भी लिखा जा सकता है, क्योंकि ये बहुत ज्यादा कवर कर रहा है। देखिए आप प्रिंसिपल भी कवर कर रहा है, कैरेक्टरिस्टिक भी कर रहा है और कंस्ट्रक्शन भी कर रहा है। तीनों चीजों को आप 10 नंबर में भी दे सकते हैं, लेकिन 5 नंबर में तो आपको उसी के अकॉर्डिंग ही आपको उसको आंसर करना है। क्वेश्चन नंबर 2 हम देखें तो क्वेश्चन नंबर 2 में answer any 4 parts of the following. हमें 5 पार्ट दिखाई दे रहे हैं, उसमें से 4 पार्ट का हमें आंसर देना है और हर एक क्वेश्चन 3 नंबर का है। देखिए ये और भी शॉर्ट हो गया है, हमें बहुत ज्यादा लॉन्ग नहीं देना है। पहला क्वेश्चन 5 नंबर में था, ये क्वेश्चन 3 नंबर में है। क्या है? <clears throat> Differentiate between internal and external quantum efficiency. तो सबसे पहले तो आपको क्वांटम एफिशिएंसी बताना क्या होता है, उसके बाद इंटरनल क्वांटम एफिशिएंसी और एक्सटर्नल क्वांटम एफिशिएंसी डिफाइन कर दीजिए, ठीक है। अगर उसका फॉर्मूला है तो वो दे दीजिए बस। Explain working of photodiode, simple photodiode की वर्किंग बतानी है आपको, तो फोटोडायोड का डायग्राम बनाएँ आप, ठीक है। ये ध्यान रखें हर एक क्वेश्चन में डायग्राम जरूर बनाएँ, डायग्राम बना के फिर उसको एक्सप्लेन करना, तो बहुत थोड़ा सा उसका एक्सप्लेनेशन दे दें। तो explain working of photodiode, then define spectral response, dark current and quantum efficiency, ठीक है। तो देखिए क्वांटम एफिशिएंसी ऊपर internal and external quantum efficiency पूछा था और यहाँ पर क्वांटम एफिशिएंसी उन्होंने अलग से पूछ लिया, तो यहाँ पर आप इंटरनल और एक्सटर्नल क्वांटम एफिशिएंसी को ही केवल एक्सप्लेन करें। Quantum efficiency normal in general यहाँ पर आप एक्सप्लेन कर सकते हैं। डार्क करंट आपको बताना है, स्पेक्ट्रल रेस्पॉन्स, इन तीनों चीजों को आपको डिफाइन करना है। 3 नंबर के तो नॉर्मल एक एक नंबर में तो सिंपल आपको डेफिनेशन देना है बस केवल। Discuss about single and multi mode fibre connectors, तो कनेक्टर्स के लिए देखिए आ गया single mode, uh, single mode fibre connector और मल्टी मोड फाइबर कनेक्टर्स, तो दोनों के लिए अलग अलग तरह के कनेक्टर्स हमने डिफाइन किए थे, बस बताए थे आपको, तो वो आप दोनों के लिए यहाँ पर कनेक्टर्स बता देंगे। What is splicing, splicing क्या होता है, ठीक है, ऑप्टिकल फाइबर को परमानेंटली ज्वाइंट करने के लिए हम स्प्लाइसिंग का यूज करते हैं, ठीक है। तो एक, अ, मैकेनिज्म होता है, एक मशीन होता है जिसके माध्यम से हम दो ऑप्टिकल फाइबर केबल को <clears throat> ज्वाइंट करते हैं, ठीक है। तो स्प्लाइसिंग में आपको याद होगा कि हम बात करते थे कि अलाइनमेंट प्रॉपर होना चाहिए, दो फाइबर को जिनको ज्वाइन कर रहे हैं वो प्रॉपर अलाइंड होनी चाहिए, ठीक है। उनका अलाइनमेंट सही होगा, सेंटर जो उनका, अ, जो एक्सिस है वो अलाइन होगी, तभी वो प्रॉपर उसमें, अ, स्प्लाइस हो पाएगा। तो ये हमने, अ, डिस्कस किया था। Discuss different techniques of splicing, splicing की कौन-कौन सी टेक्निक्स हम यूज कर सकते हैं वो आपको यहाँ पर आंसर करनी है। Is it clear?
तो ये क्वेश्चन नंबर टू हो गया आपका। क्वेश्चन नंबर थर्ड पे चलते हैं। Answer any three parts of the following. तो देन लिस्ट एनी, तीन क्वेश्चनों का आपको जवाब देना है। इसमें से चार पार्ट हैं, एक ही चॉइस है आपके पास में, चार नंबर का एक क्वेश्चन है, ठीक है। तो ये चार नंबर का है, वो तीन नंबर का था, थोड़ा सा इसमें आपको ज्यादा लिखना पड़ेगा। List any four popular fibre optics connectors with their features and application. किन्हीं चार कनेक्टर्स जो कि बहुत ज्यादा पॉपुलर्स होते हैं उनके बारे में आपको केवल लिस्ट, लिस्ट करने का मतलब केवल उनका नाम देना है, ठीक है। इन, ऐसा नहीं कि आपने एक कनेक्टर्स ले लिया और उस कनेक्टर के बारे में डिफाइन करना, कंस्ट्रक्शन बहुत सारा कर दिया। List any four popular fibre optics connectors, तो लिस्ट करने का मतलब केवल आपको नाम बताना है। सिंपल आप लिखिए पॉपुलर फाइबर ऑप्टिक कनेक्टर्स, ये हेडिंग डालिए और उसके अंदर चार जो पॉपुलर कनेक्टर्स होते हैं उनके नाम दे दीजिए। उसके बाद आप उनके फीचर्स, उनको पॉपुलरली क्यों यूज किया जा रहा है, why we are using these connectors as a most widely using, ठीक है ना, क्यों ज्यादा यूज कर रहे हैं, तो उनके फीचर्स आप बता दें, उनकी क्वालिटीज की बात कर दें और उसकी एप्लीकेशंस की बात करें। तो क्वालिटी, फीचर्स और एप्लीकेशन आपको अलग से लिखना है, ठीक है। इस तरह से आप चार नंबर में इसका आंसर देंगे। देन नेक्स्ट है discuss optical fibre cable jacketing and cable laying. ये हमने सबसे लास्ट में installation design feature of optical fibre cable बताया था, उसमें आपको उस चैप्टर के अंदर आपने इसे पढ़ा होगा, discuss optical fibre cable jacketing, ठीक है। केबल के अंदर जो जैकेट होती है ऊपर जैकेटिंग करते हैं, वो क्यों करते हैं, तो उसको डिस्कस करना है आपको, ठीक है। तो why we are using jacketing, तो जैसे बताया था मैकेनिकल स्ट्रेंथ प्रोवाइड करने के लिए और एक्सटर्नल एनवायरनमेंट से ऑप्टिकल फाइबर को प्रोटेक्शन प्रोवाइड करने के लिए हम जैकेट यूज करते हैं, तो इसके बारे में आपको लिखना है। इसके साथ साथ केबल लेइंग, केबल लेइंग वाला केबल को बिछाना, केबल को डालना, वो क्या होती है केबल लेइंग, ठीक है। तो ये आपको यहाँ पर डिस्कस करना है, चार नंबर में देना है, तो बहुत ज्यादा नहीं लिखना है। विशेष करके मैं बार-बार यही कह रहा हूं आपको कंटेंट और आपका मार्क्स में कोऑर्डिनेशन होना जरूरी है, मार्क्स के अकॉर्डिंग ही आपको कंटेंट रिप्रेजेंट करना है, ठीक है ना। लेकिन विशेष ध्यान ये रखना है कि ऐसा नहीं हो कि हम, हमारे पास जब बहुत कुछ आता है तो हम चॉइस के अकॉर्डिंग हम वो चीज लिख दें जो कि क्वेश्चन में पूछी नहीं गई है, ठीक है ना। अगर हम जैकेटिंग की बात कर रहे हैं या केबल लेइंग की बात कर रहे हैं तो केबल लेइंग से रिलेटेड ही हमें चीज लिखनी है उसमें, ये ध्यान रखना है विशेष। अगला है what is the need of couplers. देखिए कपलर्स पे क्वेश्चन है, कपलर का हमने आ, अलग से चैप्टर पढ़ा हुआ है, तो कपलर की आवश्यकता क्यों होती है, पहला तो यही पूछा है, तो पहले आप वो जवाब देंगे। Discuss various type of couplers, ठीक है, डिफरेंट टाइप के कपलर्स को आपको आ, डिस्कस करना है, तो बहुत ज्यादा नहीं लिखना, दो दो तीन तीन लाइन में आपको आंसर दे देना है हर एक कपलर का। Explain working of pin diode, देखिए पिन डायोड की वर्किंग पूछी है इसमें, ठीक है, तो पिन डायोड का पहले आप डायग्राम बनाएंगे और देन उसकी वर्किंग कैसे काम करता है, दैट्स इट, ठीक है, खत्म हो गया। इसके बाद इतना ही मतलब इसको करेंगे आप क्वेश्चन को। नेक्स्ट जो आता है क्वेश्चन नंबर फोर और फिफ्थ में देखें तो क्वेश्चन नंबर फोर में answer any two parts of the following, ठीक है। अब आपको इन तीन में से किन्हीं दो प्रश्नों के जवाब देने हैं, हर एक प्रश्न चार नंबर का है।
Explain time domain dispersion measurement technique. Dispersion measurement techniques time domain में आपको एक्सप्लेन करना है, ठीक है। तो उसका आप, आ, टेक्निक्स है तो उसका डायग्राम बनाएँ और उसको आप, आ, डिस्पर्सन को कैसे, डिस्पर्सन को कैसे मेजर करते हैं, उसके मेजरमेंट की टेक्निक्स क्या है वो आपको यहाँ पर देनी है। Explain fibre numerical aperture and cut off wavelength measurement technique, ठीक है। एक तो न्यूमेरिकल अपार्चर, ऑप्टिकल फाइबर के न्यूमेरिकल अपार्चर को और कट ऑफ वेवलेंथ मेजरमेंट की टेक्निक को आपको यहाँ पर डिस्कस करना है, ठीक है। Is it clear? Next है what are various kind of digital modulation technique used in optical communication, ठीक है। Digital modulation techniques, different type of digital modulation techniques को आपको, अ, एक्सप्लेन करना है और ऑप्ट-, अ, जो कि ऑप्टिकल कम्युनिकेशन में यूज होती हैं उनको एक्सप्लेन करना है, ठीक है। पहले उनको टाइप्स बताने हैं, कितने तरह की होती हैं, उनको फिर थोड़ा थोड़ा एक्सप्लेन करना है। क्वेश्चन नंबर 5 में देखें, avalanche photodiode, write short notes any two of the following. तीन आपके पास क्वेश्चन है इसमें, <clears throat> तीन में से किन्हीं दो का आपको आंसर देना है और हर एक जो पार्ट है वो 4 नंबर का है, ठीक है। तो avalanche photodiode, optical power budget और कोहेरेंट सिस्टम, इन तीन में से किन्हीं दो पर आपको शॉर्ट नोट्स लिखना है। शॉर्ट नोट्स का फायदा ये रहता है कि उस पर्टिकुलर टॉपिक जिस पे आपको शॉर्ट नोट्स लिखना है उसमें फ्लेक्सिबिलिटी रहती है कि आप कुछ भी लिख सकते हैं, लेकिन उससे रिलेटेड होना चाहिए। जैसे एवलेंची फोटोडायोड दिया तो एवलेंची फोटोडायोड का डायग्राम बनाइए और उसकी वर्किंग लिखिए, ठीक है। बहुत कुछ आप ऐसा भी कर सकते हैं, एवलेंची फोटोडायोड की डायग्राम बनाइए, थोड़ा सा उसकी वर्किंग लिखिए और थोड़ा सा आप करेक्टरिस्टिक भी दे सकते हैं, डायग्राम बना सकते हैं, ठीक है। तो ये आप पे डिपेंड कर रहा है आप कौन सा वाला एवलेंची फोटोडायोड की किस चीज को आप, आ, शॉर्ट नोट्स किस पर लिखना चाह रहे हैं। तो ये फ्लेक्सिबिलिटी रहती है, शॉर्ट नोट्स में बहुत आसान रहता है आपके लिए आंसर करना, जबकि और जो क्वेश्चंस होते हैं उसमें स्पेसिफिक पूछा जाता है उन्होंने, ठीक है। जैसे उन्होंने कहा cut off wavelength measurement techniques बताइए, तो आप कट ऑफ वेवलेंथ की मेजरमेंट टेक्निक्स जो केवल उसी की बात करेंगे, ठीक है। तो <clears throat> देन ऑप्टिकल पावर बजट क्या है, कोहेरेंट सिस्टम क्या है, इन पे आपको शॉर्ट नोट्स लिखना है। So this is all about the, uh, 2019 question paper. Now let's move on 2018 question paper. 2018 में क्या क्वेश्चन पेपर आया था अब हम उसको देखते हैं। तो अगेन सबसे पहले आप इंस्ट्रक्शंस को अच्छे से स्टडी करेंगे कि अटेम्प्ट ऑल क्वेश्चंस, सारे क्वेश्चंस आपको अटेम्प्ट करने हैं। मोबाइल फोन रेस्ट्रिक्टेड है। अगर हिंदी और इंग्लिश वर्जन में कोई भी डिस्क्रिपेंसी होती है, कोई डिफरेंस होता है, तो इंग्लिश वर्जन को आप देखिए, वही सही माना जाएगा, ठीक है, उसको ही आपको, आ, कंसीडर करना है। देन क्वेश्चन नंबर 1 देखें हम 2018 में। So answer any two parts of the following. इन तीन में से किन्हीं दो पार्ट का आंसर करना है। 5 नंबर का ये क्वेश्चन है हर एक part. Explain Snell law for refraction. Refraction के लिए स्नेल लॉ क्या होता है, N one sine theta one U two N two sine theta two, ठीक है। ये नियम पढ़ा है हमने, तो जहाँ वेव प्रोपोगेशन का जो पहला चैप्टर है आ, उसी में आपको इसको आ, पढ़ाया, तो उसमें आपको इसे अच्छे से आ, आंसर करना है, ठीक है। स्नेल लॉ क्या है रिफ्रैक्शन के लिए। Describe structure of optical fibre, simple है, स्ट्रक्चर ऑफ ऑप्टिकल फाइबर को डिस्क्राइब करना है तो सबसे पहले ऑप्टिकल फाइबर का स्ट्रक्चर बनाइए। जैसे कि हम सबसे पहले कोर बनाते हैं, आपने कोर बनाया, कोर के बाद आपने यहाँ पर उसकी क्लैडिंग बना दी, क्लैडिंग, और क्लैडिंग के बाद आप फिर जैकेटिंग करते हैं, ठीक है, फिर आपने जैकेटिंग कर दी ये दिस टाइप लाइक। तो एक जो बेसिक स्ट्रक्चर है किसी भी ऑप्टिकल फाइबर का वो आप यहाँ पर बनाएँगे और उसको थोड़ा-थोड़ा कोर में, जैसे कहेंगे ये कोर हो गया, क्लैडिंग हो गया, this is cladding, then next jacket. तो क्लैडिंग का यूज क्या होता है, जैकेट का यूज क्या होता है, थोड़ा-थोड़ा इसके बारे में आप एक्सप्लेन कर देंगे तो ये 5 नंबर में क्वेश्चन को आप अच्छे से जवाब दे पाएँगे। Describe about step index multi mode fibre, ठीक है। अब देखिए फाइबर को हमने दो तरह से पढ़ा था, स्टेप इंडेक्स फाइबर और ग्रेडेड इंडेक्स फाइबर। वो स्टेप इंडेक्स फाइबर और ग्रेडेड इंडेक्स, ठीक है। तो स्टेप इंडेक्स में क्या होता था कि जो भी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता था कोर का, वो आपका पूरी ऑल ओवर दी लेंथ जो है, ऑल ओवर दी जो वॉल्यूम होता था आपका कोर का, उसमें सेम रहता था। There is no change in the refractive index. लेकिन ग्रेडेड इंडेक्स में आपका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, आ, जैसे आप कोर के सेंटर से टुवर्ड्स दी क्लैडिंग मूव करते हैं तो आपका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बढ़ता चला जाता था। तो स्टेप इंडेक्स और ग्रेडेड इंडेक्स फाइबर, तो यहाँ पर आपको केवल और केवल स्टेप इंडेक्स की बात करनी है और स्टेप इंडेक्स में भी आपको मल्टी मोड फाइबर को एक्सप्लेन करना है, ठीक है। स्टेप इंडेक्स में भी आपके पास दो तरह के स्टेप इंडेक्स होते हैं। स्टेप इंडेक्स में भी आप देखें तो आपके पास सिंगल मोड फाइबर और मल्टी मोड फाइबर दो होते हैं, मल्टी मोड फाइबर। तो आपको यहाँ पर मल्टी मोड फाइबर को एक्सप्लेन करना है। Is it clear? Now comes on the question number second, answer any two parts of the following. क्या है, दो पार्ट्स का आपको जवाब देना है। नंबर ए क्या है, describe about working of light emitting diode. देखिए क्वेश्चन लास्ट ईयर भी आया था, अभी 19 में भी हमने देखा था। वहाँ पर आपको एलईडी के कंस्ट्रक्शन, कैरेक्टरिस्टिक और वर्किंग तीनों चीज पूछी थी, तो आपको वहाँ बहुत थोड़ा-थोड़ा लिखना था, लेकिन यहाँ पर केवल इन्होंने वर्किंग पूछी है। वर्किंग का मतलब केवल कार्यविधि के लाइट एमिटिंग डायोड कैसे काम करता है। तो ये जिसमें हमें working of light emitting diode लिखना है, तो डिस्क्राइब करना है आपको एलईडी की वर्किंग के बारे में केवल, तो एलईडी का डायग्राम बनाइए और उसकी वर्किंग को एक्सप्लेन कर दीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें व्हाट आर ऑप्टिकल डिटेक्टर, ठीक है। ऑप्टिकल डिटेक्टर क्या होते हैं? ऑप्टिकल डिटेक्टर का हमने सेपरेट चैप्टर पढ़ा था, ठीक है, जो तो describe working with, uh, suitable diagram, ठीक है। ऑप्टिकल डिटेक्टर को डायग्राम के साथ में आपको उनकी वर्किंग बतानी है, तो आप इसे इजीली एक्सप्लेन कर पाएँगे ऑप्टिकल डिटेक्टर को। नेक्स्ट थर्ड क्वेश्चन है डिस्क्राइब अबाउट मैकेनिकल स्प्लाइसिंग।
मैकेनिकल स्प्लाइसिंग को भी हमने पढ़ा था, तो मैकेनिकल स्प्लाइसिंग आपको इसमें बताना है। स्प्लाइसिंग क्या होती है? कि दो ऑप्टिकल फाइबर केबल को परमानेंटली ज्वाइंट करना, ठीक है, इसे स्प्लाइसिंग। तो मैकेनिकल जो मैकेनिज्म है उसको ज्वाइन ज्वाइन करने की या कनेक्ट करने की, वो आपकी मैकेनिकल स्प्लाइसिंग कहलाती है। तो ये पाँच नंबर में क्वेश्चन है, तो आप इजीली इसे भी आंसर कर पाएँगे। Is it clear? Question number third है, answer any two parts of the following, यानी तीन क्वेश्चन है, तीन में से किन्हीं दो का आपको आंसर देना है। पाँच नंबर का हर एक क्वेश्चन है। पहला है write a note on losses in optical fibre. Losses in optical fibre हमने सेपरेट एक कंप्लीट चैप्टर पढ़ा है जिसमें हमने डिफरेंट टाइप के लॉसेस का अध्ययन किया था। तो लॉसेस इन ऑप्टिकल फाइबर जिसमें हमने एब्जॉर्प्शन लॉस, जो एब्जॉर्प्टिव लॉसेस थे जिसमें scattering loss, radiation loss, connector loss, bending losses, ये सारे लॉसेस हमने पढ़े थे। तो आपको शॉर्ट नोट्स लिखना है। तो पहले आप ऑप्टिकल फाइबर में कौन-कौन से लॉसेस होते हैं उनको लिस्ट कर दीजिए और लिस्ट करने के बाद उनको थोड़ा-थोड़ा डिफाइन कर दीजिए। देन सेकंड है write down merits and demerits of optical fibre communication. तो ऑप्टिकल फाइबर कम्युनिकेशन की आपको advantages and disadvantage, merits and demerits आपको यहाँ पर एक्सप्लेन करना है कि ऑप्टिकल फाइबर कम्युनिकेशन यूज करने के फायदे क्या हैं और नुकसान क्या है। तो पाँच नंबर का है, तो आप चार पाँच उनकी एडवांटेजेस लिख सकते हैं और डिसएडवांटेज दे दें। Then describe about needs and type of couplers, ठीक है, यानी कि इसमें आपको क्या करना है, कपलर्स की आवश्यकता क्यों होती है, what is the need of the couplers और different type of couplers, couplers को आपके टाइप लिखने हैं, ठीक है। तो पाँच नंबर में आपको इसको भी आंसर करना है। Then question number third fourth पे आते हैं, answer any two parts of the following, write a note on computer communication. देखिए 2019 में भी कंप्यूटर कम्युनिकेशन का क्वेश्चन आया था और ये आपका 2018 में भी है। शॉर्ट नोट्स लिखना है आपको, write a notes on computer communication, write a note on fibre dispersion, dispersion पे आपको लिखना है। एक्सप्लेन करना है आपको डार्क करंट और स्पेक्ट्रल रेस्पॉन्स। देखिए ये कंप्लीट क्वेश्चन लास्ट 2019 में भी आया था, सेम यहां पर भी है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फाइव हम देखते हैं, write short notes on any two, इनमें से किन्हीं दो पर आपको शॉर्ट नोट्स लिखना है। फाइन, तो दो पे करना है, यानी कि पाँच नंबर का हर एक क्वेश्चन है, चार पार्ट है, किन्हीं दो का आंसर करना है। कोन ऑफ एक्सेप्टेंस, ठीक है, कोन ऑफ एक्सेप्टेंस जो न्यूमेरिकल अपार्चर हमने पढ़ा था कि किस आ, किस एंगल पे अगर कोई वेव, लाइट वेव अगर एंटर करती है ऑप्टिकल फाइबर कोर के अंदर तो वो उसमें प्रोपगेट करती है, तो कोन ऑफ ठीक है, वो, वो आपको यहाँ पर एक्सप्लेन करना है। लेजर डायोड आपको करना है, ठीक है। पिन डायोड देखिए लास्ट 2019 में भी आया था, यहाँ पर भी आया है, और स्प्लिटर्स, स्प्लिटर्स भी आया था। तो देखिए ये, ये इनमें से किन्हीं दो का आपको आंसर करना है। तो this is all about the 5 questions in 2018। पांचों क्वेश्चन का आपको जवाब देना है। हर एक क्वेश्चन के अंदर इंटरनल चॉइस ऑलरेडी दी हुई है आपको, तो आपको वहाँ चॉइस ऑलरेडी अवेलेबल है। Now we comes on the, uh, 2017 paper, दिसंबर 2017 पे आते हैं। तो सबसे पहले आप <clears throat> अगेन वही शॉर्ट नोट्स, जो भी नोट्स हैं आपके उनको पढ़ेंगे। तो नोट्स जनरली तीन ही हैं आपके, कि आपको सारे क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं। अगर न्यूमेरिकल डेटा में कहीं कोई डिस्क्रिपेंसी है, किसी क्वेश्चन में कोई मिसप्रिंट है, कुछ है, तो उसको आपको इंग्लिश वर्जन से उसको आपको, आ, कंसीडर करना है। इंग्लिश वर्जन में जो है वो सही माना जाएगा, और मोबाइल्स का, पेजर का यूज नहीं करना। क्वेश्चन नंबर 1 देखते हैं 2017 का। <clears throat> तो question number 1, answer any two parts of the following. इन तीन में से किन्हीं दो के आपको प्रश्नों के जवाब देने हैं। 5 नंबर का हर एक क्वेश्चन 5 नंबर का है। पहला है describe the principle of working and construction of LED. देखिए ये क्वेश्चन 2019 में भी आया था, 18 में भी आया था और 2017 में भी आया। तो एलईडी की वर्किंग, कैरेक्टरिस्टिक एंड कंस्ट्रक्शन, ये तीनों बहुत अच्छे से कर लीजिए। ये क्वेश्चन आपका बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, हर एक बार तीनों में हमने देखा, तीनों में आया है। Discuss various losses in optical fibre. देखिए ये भी अभी 2018 में भी हमने देखा था और ये 2018 में भी था और ये 2017 में भी है। तो discuss various losses in optical fibre, जबकि एलईडी वाला आपको 19 में भी था, 18 में भी था और 17 में भी आप देख रहे हैं। Then write short notes on photodiode. देखिए फोटोडायोड, एवलेंची फोटोडायोड अभी हमने 2019 में देखा था और ये 2017 में भी है, ठीक है। तो फोटोडायोड का आपको एवलेंची फोटोडायोड यानी ऑप्टिकल डिटेक्टर है एक तरह से, जिस पर लाइट पड़ेगी तो वो आपको इलेक्ट्रिकल में कन्वर्ट करेगा। तो photodiode is a optical detector, तो उस पर आपको शॉर्ट नोट्स लिखना है। Now we comes on the question number 2, answer any 4 parts of the following. इन 5 पार्ट दे रखे हैं इसमें, इन 5 में से 4 पार्टों का आपको आंसर देना है। तो हर एक पार्ट जो 3 नंबर का है, तो ध्यान रखें 3 नंबर, 3 मार्क्स का, तो बहुत ज्यादा आपको डिटेल में नहीं देना आंसर। सबसे पहले differentiate phase and group velocity, phase velocity और ग्रुप वेलोसिटी में एक डिफरेंस लिखना है। डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट सेमीकंडक्टर्स में आपको डिफरेंशिएट करना है, दोनों में डिफरेंस बताना है। तो ये 3 नंबर में 2 डिफरेंस बताने हैं आपको। क्वेश्चन नंबर 2 है sketch the diagram of splitters used in optical communication, यानी कि diagram, sketch the diagram of splitter, splitter का आपको डायग्राम बनाना है जो कि स्प्लिटर ऑप्टिकल कम्युनिकेशन में यूज करने हैं। ध्यान रखें स्पेशली कोई भी ऐसा क्वेश्चन जिसमें आपको स्केच करने के लिए कहा जा रहा है उसमें डायग्राम को neat and clean diagram sketch करें।
नीट एंड क्लीन। ज्यादातर स्टूडेंट क्या करते हैं, डायग्राम को रफ डायग्राम बनाते हैं। कोई भी डायग्राम आप बना रहे हैं या करेक्टरिस्टिक बना रहे हैं या कंस्ट्रक्शनल डायग्राम बना रहे हैं, उसको नीट एंड क्लीन बनाइए, ध्यान रखना है आपको, डायग्राम अच्छा होना चाहिए तभी नंबर अच्छा मिलेगा। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, what is the mean by coherent system. देखिए कोहेरेंट सिस्टम 2019 में भी आया था और ये आपको 2017 में भी मिल रहा है। What are the different frequency ranges used in electromagnetic spectrum of light? यहाँ पर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम को आपको लाइट का बताना है कि कौन-कौन सी फ्रीक्वेंसी रेंजेस हैं जो लाइट के स्पेक्ट्रम में एग्जिस्ट करती हैं। तो, आ, लाइट का स्पेक्ट्रम सबसे पहले चैप्टर में हमने इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम आपको पढ़ाया था, ठीक है। तो वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम को आपको यहाँ पर एक्सप्लेन करना है। पार्ट ई देखें आप, define the term numerical aperture. देखिए न्यूमेरिकल अपार्चर 2019 में भी आया था और आई थिंक 2018 में भी था, जिसे, आ, वहाँ पर इसे न्यूमेरिकल अपार्चर, आ, ना कह के, आ, कोन, एक्सेप्टेंस कोन कहा था शायद। Define the term numerical aperture, optical fibre में क्या होता है उसको आपको डिफाइन करना है। क्वेश्चन नंबर थर्ड पर आते हैं, answer any three parts of the following. चार पार्ट हैं, उनमें से तीन का आपको आंसर करना है, तो हर एक प्रश्न जो है वो चार नंबर का है, तो आपको उसी के अकॉर्डिंग आंसर करना है। Discuss the importance and use of splicer, ठीक है। स्प्लाइसर की इंपोर्टेंस क्या है, स्प्लाइसर को हम कहाँ यूज करते हैं, स्प्लाइसिंग, स्प्लाइसिंग, स्प्लाइसर का मतलब क्या है, स्प्लाइस करने वाला जो डिवाइस है उसे बोलते हैं splicer. That means the device which is used for splicing. Splicing का मतलब क्या है, किन्हीं दो ऑप्टिकल फाइबर को परमानेंटली ज्वाइन करना, वो तो कहलाती है एक, अ, स्प्लाइसिंग। और स्प्लाइसर क्या है, जो किन्हीं दो फाइबर को परमानेंटली ज्वाइंट करने के लिए जो इक्विपमेंट, जो डिवाइस यूज किया जाता है उसे स्प्लाइसर बोलते हैं। तो स्प्लाइसर का यूज क्या होता है ये आपको बताना है। तो इसमें बेसिकली स्प्लाइसिंग क्या होती है वही बतानी है और उसकी क्या इंपॉर्टेंस है, ठीक है, हमें क्यों उसकी आवश्यकता पड़ती है ये हमें इसमें डिस्कस करना है। देन बी पार्ट में देखें, explain modulation in optical communication. Optical communication में मॉड्यूलेशन क्या होता है वो आपको एक्सप्लेन करना है। Then describe the working of any laser of your choice, ठीक है, यानी कि आपने लेजर, डिफरेंट तरह की लेजर्स वाला चैप्टर जब हमने पढ़ाया था ऑप्टिकल सोर्स वाला, उसमें जब हमने लेजर पढ़ाया था तो कई सारी तरह की लेजर्स आपको बताई थी, तो आप उनमें से कोई भी अपनी चॉइस की लेजर को आप एक्सप्लेन कर सकते हैं। This is, uh, uh, flexibility which is given for you कि any one type of laser you will, uh, you are able to explain, ठीक है, और यू शुड एक्सप्लेन, ठीक है। कोई भी एक लेजर यहाँ पर आप उसकी वर्किंग और उसकी, करेक्ट, वर्किंग और कैरेक्टरिस्टिक क्या होती है वो सब आप इसमें एक्सप्लेन कर देंगे 4 नंबर के according. Then one question, calculate numerical aperture of plastic step index fiber having a core refractive index N1 and N2। ठीक है, न्यूमेरिकल अपार्चर आपको एक्सप्लेन करना है जिसमें कोर की रिफ्रैक्टिव इंडेक्स N1 और N2 दे रखी है। ठीक है, तो वो आपको यहाँ पर and cladding refractive N1 N2 दोनों दे रखी है। ठीक है, तो आपको न्यूमेरिकल अपार्चर निकालना है। तो न्यूमेरिकल अपार्चर के लिए अगर आपको याद होगा सीधा फॉर्मूला आपके पास था एन ए के लिए, that was N dot A is equals to under root में N one square minus N two square. ठीक है, ये आपके पास डायरेक्ट फॉर्मूला था जिसके माध्यम से आप न्यूमेरिकल अपार्चर निकाल सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर आपको वैल्यू एन वन और एन टू दोनों दे रखी है। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कोर का दिया है 1.60 एंड क्लैडिंग का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स 1.49। इसकी हेल्प से आप न्यूमेरिकल अपार्चर निकाल लेंगे। तो बहुत सिंपल क्वेश्चन है और 4 नंबर का है, तो बहुत इजीली आप इसको आ, कर पाएँगे। देन क्वेश्चन नंबर 4 पर आते हैं। Answer any two part, discuss discuss computer communication using R S two thirty two port. Computer communication कैसे करते हैं, जिसमें R S two thirty two port को यूज करके आपको एक्सप्लेन करना है। देन क्वेश्चन नंबर, दो क्वेश्चनों का आंसर देना है आपको, तो 4 नंबर का हर एक क्वेश्चन है, तो अकॉर्डिंग टू मार्क्स ही आपको एक्सप्लेन करना है। क्वेश्चन नंबर बी पार्ट देखें आप फोर्थ का, what is mean by the term dispersion in optical fibre. Dispersion देखिए 2019 में भी आया था। डिस्पर्सन इन ऑप्टिकल फाइबर क्या होता है, also write equations for measurement of dispersion. देखिए डिस्पर्सन मेजरमेंट टेक्निक्स 2019 में पूछा गया था, वो सेम 2017 में भी पूछा है, तो इसका मतलब ये भी आपका काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है। ठीक है, discuss various classification of optical fibre. Classification of optical fibre I think 2018 में भी था भी और यहां पर भी पूछा है, तो ये भी क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 5 पर आते हैं। Answer any two parts of the following, दो पार्ट का जवाब देना है, 4 नंबर का प्रत्येक क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर ए पे जाएं, distinguish between reflection and refraction of light, या ठीक है, यानी कि आपको रिफ्लेक्शन और रिफ्रैक्शन, लाइट के रिफ्लेक्शन और रिफ्रैक्शन को डिस्टिंग्विश करना है, डिफरेंशिएट करना है, दोनों में क्या है, दोनों को डिफाइन करना है। क्वेश्चन नंबर 2 में आते हैं इसके बी पार्ट में, what is meant by pin diode. देखिए पिन डायोड आपका 2018 में भी आया, 2019 में भी आया और 2017 में भी है। Explain its relevance in optical communication. Pin diode क्या होता है पहले उसको बताना है और इसकी ऑप्टिकल कम्युनिकेशन अंदर क्या रिलेवेंस है, ठीक है, इसको एक्सप्लेन करना है। क्वेश्चन नंबर 5 का सी पार्ट देखते हैं, describe fibre cable installation and design consideration. ये कंप्लीट एक चैप्टर हमने लास्ट में पढ़ाया है केबल लाइट्स के चैप्टर में, जिसमें केबल का इंस्टॉलेशन एंड डिजाइन कंसीडरेशन हमने उसमें एक्सप्लेन किया है। ठीक है, Describe fibre cable installation and design consideration. तो <clears throat> describe fibre, fiber cable installation, cable को कैसे हम इंस्टॉल करेंगे और केबल का डिजाइन क्या होगा, ये सारी चीजें हम, आ, उस चैप्टर में आपको पढ़ा चुके हैं टॉपिक में, तो आप इजीली आप इसे आंसर कर पाएंगे। Now we comes on the, uh, 2016 paper. ये सबसे पहला पेपर था जो, uh, 2016 में आया था, ऑप्टिकल फाइबर कम्युनिकेशन, या उसका नाम पहले ऑप्टिकल फाइबर इंजीनियरिंग था, ठीक है, हाँ, 2016 में। तो 2016, 17, 18, 19 सभी में ऑप्टिकल फाइबर इंजीनियरिंग के नाम से था। उसके बाद सिलेबस रिवाइज हुआ, एनएसक्यूएफ बेस आया, तो उसका नाम ऑप्टिकल फाइबर कम्युनिकेशन हो गया। तो अगेन ऑप्टिकल फाइबर कम्युनिकेशन या ऑप्टिकल फाइबर इंजीनियरिंग के अंदर आप सबसे पहले इंस्ट्रक्शंस को देखेंगे। Then पहला क्वेश्चन हम देखें तो question number 1, uh, justify the validity of any of the four of the following statement. चार, uh, ये डिफरेंट स्टेटमेंट दे रखे हैं, इनमें से चार स्टेटमेंट को आपको जस्टिफाई करना, उनकी वैलिडिटी को जस्टिफाई करना है। तो हर एक जो पार्ट है वो 2.5 नंबर का है, 2.5 का। फाइन। Then पहला क्या है, LED are preferred over laser, इसको आपको जस्टिफाई करना है। हमने जब लेजर और एलईडी पढ़ाया था तो हमें ये बताना है कि लेजर और एलईडी में सबसे ज्यादा एलईडी का, एलईडी को प्रीफर किया जाता है। तो क्यों किया जाता है उसका जवाब आपको देना है, इसकी वैलिडिटी आपको बतानी है। तो 2.5 नंबर में देना है, बहुत ज्यादा डिटेल नहीं लिखना, टू द पॉइंट बात करना है। Then second, two sources having equal radiance will be launching equal current of instantaneous power in fibre. ठीक है, यानी कि दो सोर्सेज हैं जिनका रेडियंस इक्वल है, यानी दो सोर्सेज इक्वल रेडियंस के हैं, तो वो क्या करेंगे, जो सोर्सेज हैं जब वो पावर डिलीवर करेंगे या लॉन्च करेंगे तो इक्वल अमाउंट ऑफ पावर या current of instantaneous power fibre में बराबर करेंगे। तो ये आपको प्रूव करना है, इसको, इसको जस्टिफाई करना है या वैलिडेट करना है कि दो सोर्स जिनकी रेडियंस इक्वल है वो पावर भी इक्वल डिलीवर करेंगे। Is it clear? Question number C part में चले, fibre can have axial and helix form of rays. तो एक्सियल फॉर्म और हेलिक्स फॉर्म हमने ऑलरेडी, आ, फाइबर की बताई थी, जिसमें हेलिक्स फॉर्म में आपकी इस तरह की कुछ फाइबर थी, ठीक है, हेलिकल शेप में, और एक्सियल में वो सिंपल एक्सिस फॉर्म में थी। तो वो आप यहां पर इसको वैलिडेट करेंगे। Group velocity can be greater than phase velocity, ठीक है, ग्रुप वेलोसिटी हमेशा फेज वेलोसिटी से ज्यादा होती है, कैन बी ग्रेटर, ज्यादा हो सकती है, ठीक है, तो ये आपको यहां पर वैलिडेट करना है। Lasers are suitable only for step index fibre, यानी जो लेजर है वो केवल स्टेप इंडेक्स फाइबर के लिए ही सुइटेबल होता है, ठीक है, यानी कि हम लेजर को केवल स्टेप इंडेक्स फाइबर में ही यूज करते हैं। Graded index fibre can sustain many modes, graded index fibre में मल्टी मोड सस्टेन किया जा सकता है, that mean multi mode fibre operate हो सकता है ग्रेडेड इंडेक्स में।
ठीक है, ये आपको यहाँ पर करना है। Then last G, parallel polarization yields Brewster angle, ठीक है, ब्रूस्टर एंगल भी हम बहुत अच्छे से आपको एक्सप्लेन किए हैं, तो यहाँ पर आप उसको, अ, जस्टिफाई करेंगे। क्वेश्चन नंबर 2 देखें, डिफ्रेंशिएट एनी 5, इनको आपको इनमें डिफरेंस बताना है किन्हीं 5 का, तो दो दो नंबर में देखिए बहुत सिंपल है, केवल आपको एक डिफरेंस लेके चलना है, 2 नंबर का क्वेश्चन है, तो ग्रुप वेलोसिटी और फेज वेलोसिटी दोनों में डिफरेंस बताना क्या है, simple. Step index and gradient index fibre, simple आपको डिफरेंस बताना है। स्टेप इंडेक्स में क्या है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पूरी कोर के अंदर हर पॉइंट पर सेम रहता है। ग्रेडियंट इंडेक्स फाइबर में जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है वो सेंटर से, अ, टूवर्ड्स क्लैडिंग जाते हैं तो चेंज होता जाता है, तो सिंपल आपको, अ, डिफरेंस बताना है। ट्रांसवर्स इलेक्ट्रिक मोड और ट्रांसवर्स मैग्नेटिक मोड सिंपल है, इलेक्ट्रिक मोड इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन और मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन से आप करते हैं, तो टीई और टीएम मोड में सिंपल डिफरेंस बताना है आपको। Internal and external quantum efficiency, देखिए 2019 में भी आया था, internal and external quantum efficiency बताना है, सिंपल। कपलर एंड केबल्स बताना है, कपलर्स क्या होते हैं, केबल्स क्या होती हैं, इनमें डिफरेंस बताना है। कनेक्टर्स में और स्प्लाइसर में क्या डिफरेंस है, कनेक्टर्स क्या है, टेम्परेरी ज्वाइंट होता है, ठीक है, स्प्लाइसिंग क्या है, परमानेंट ज्वाइंट है। टेम्परेरी ज्वाइंट जैसे आप, अ, इलेक्ट्रिसिटी के अंदर, अ, 3 पिन सॉकेट आप, अ, 3 पिन सॉकेट यूज करते हैं, 5 पिन सॉकेट यूज करते हैं, उसमें आप उसमें टॉप लगा देते हैं, तो वो टेक, अम, एक टेम्परेरी ज्वाइंट है, जब जब चाहें तो डिस्कनेक्ट भी कर सकते हैं। तो कनेक्टर्स में भी ऐसा है कि ऑप्टिकल फाइबर को कनेक्टर से अगर आपने ज्वाइंट किया है तो जब चाहे तब आप उसे, अ, डिस्कनेक्ट भी कर सकते हैं। स्प्लाइसिंग में ऐसा नहीं, स्प्लाइसिंग एक परमानेंट ज्वाइंट होता है, तो दोनों में एक डिफरेंस बता देंगे आप। Skew and axial rays in fibre, skew rays और एक्सियल रेज ये भी हम पढ़ा चुके हैं। एलईडी एंड फोटोडायोड, इसमें आपको एक डिफरेंस बताना है, तो बहुत सिंपल क्वेश्चन है। देखिए सबसे पहला पेपर था इसलिए बहुत आसान है, इसमें आपको बहुत ज्यादा, आ, टू द पॉइंट नहीं पूछा है, सिंपल आपके लिए हर क्वेश्चन में फ्लेक्सिबिलिटी है कि आप अपनी मर्जी से कुछ भी एक्सप्लेन करें उसमें, ठीक है, बट होना चाहिए टू द पॉइंट और पॉइंट से, आ, आपके टॉपिक से रिलेटेड। क्वेश्चन नंबर थर्ड देखते हैं, answer any two parts of the following, तीन पार्ट हैं ए बी सी, इनमें ने किन्हीं दो का आंसर देना है, 5 नंबर का प्रत्येक क्वेश्चन है। Discuss fiber scattering loss measurement in detail, discuss fiber scattering loss, scattering loss क्या होता है हम पढ़ा चुके हैं, measurement in detail, scattering loss को कैसे मेजर करते हैं, व्हाट आर अदर लॉसेस और लॉसेस क्या होते हैं, ये आपको 5 नंबर में आंसर करना है। Discuss numerical aperture, wave number, core and cladding loss, hybrid modes, index profile. देखिए सभी को आप इजीली आंसर कर पाएंगे, सारी चीजें हम अच्छे से डिस्कस की हैं, तो मैं समझता हूं there is no problem in to that question. इनमें से इनमें इनको आपको पांचों को डिस्कस करना 5 नंबर में, तो सिंपल एक एक नंबर में आपको आंसर करना है, तो बहुत आसान है, ज्यादा डीप नहीं जाना, केवल फंडामेंटल्स अगर आपको पता तो 2016 का क्वेश्चन पेपर तो बहुत आसान है। Then question number C part में डिस्कस करना है रेस्पॉन्सिटिव, रेस्पॉन्सिविटी क्या है, स्पेक्ट्रल रिस्पॉन्स क्या है, पिन डायोड, एपीडी, स्प्लिटर्स। देखिए ये भी तीनों question pin diode, APD, splitters अभी 2018 में भी थे और 19 में भी थे।
तो ये आप इनमें से किन्हीं दो क्वेश्चनों के आंसर दे देंगे। क्वेश्चन नंबर फोर पर आते हैं, answer any two parts of the following, तीन में से किन्हीं दो का जवाब देना है, ए बी सी, हर एक क्वेश्चन पाँच नंबर का है। Discuss radiative and non-radiative time constant in detail, how they are related with efficiency of and surface velocity. ठीक है, रेडिएटिव एंड नॉन रेडिएटिव दोनों टाइम कांस्टेंट को आपको डिटेल में एक्सप्लेन करना है। पाँच नंबर का क्वेश्चन है तो आपको कंटेंट यहाँ पर थोड़ा ज्यादा देना होगा। डिस्कस डिस्पर्सन मेजरमेंट, देखिए डिस्पर्सन मेजरमेंट 2019 में भी आया था, 2000 आई थिंक 17 में था या 18 में था, थर्ड टाइम्स यहाँ पर ये दिख रहा है, तो ये, ये भी काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है डिस्पर्सन मेजरमेंट। न्यूमेरिकल अपर्चर हर साल आ रहा है न्यूमेरिकल अपर्चर, तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। Discuss direct and indirect gap semiconductor material detail. Direct indirect gap अभी भी 2000 आई थिंक 17 में था और इसके साथ साथ यहाँ पर भी है, तो ये भी क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है। Now comes on the question number five, write short notes on any two, किन्हीं दो पर आपको शॉर्ट नोट्स लिखना है, पाँच नंबर का प्रत्येक क्वेश्चन है, किन्हीं दो क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना है। ऑन ऑफ मॉड्यूलेशन क्या होता है, डेटा ट्रांसमिशन क्या है, कंप्यूटर कम्युनिकेशन, दी कंप्यूटर कम्युनिकेशन काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है, हर साल आ रहा है। केबल जैकेटिंग एंड लाइंग, ये क्वेश्चन अभी 2018 में भी था और ये आपका 2016 में भी है। तो केबल जैकेटिंग और लाइंग से आपको क्वेश्चन, और आप, अ, 2017 में देखें तो वहाँ पर भी हमें इंस्टॉलेशन एंड डिजाइन फीचर पूछ लिया था इसका, तो ये भी काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो इस तरह से हमारे ये सभी क्वेश्चंस हमने देख लिए 2016 से लेके 2019 तक कौन-कौन से क्वेश्चंस आपके आए हैं, ये हमने सभी देख लिए। इसके बाद अब हम देखेंगे कि, आ, कौन-कौन से ऐसे टॉपिक हैं जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। इन क्वेश्चंस, इन क्वेश्चन पेपरों का अध्ययन करने के बाद हम ये तो जान पाएँगे कि कौन-कौन से टॉपिक्स हैं जो आपको बहुत अच्छे से पढ़ने हैं, जिनसे आपको क्वेश्चन आई थिंक 100% ना कहूँ तो 99% तो चांसेस हैं कि आपको क्वेश्चन उससे मिलेगा। तो हम एक बार ओवरव्यू कर लेते हैं। तो हम देखें कि group velocity and phase velocity वाला टॉपिक आपका 2016 में भी आया है और 17 में भी आया है, दो साल लगातार आया है। 18 और 19 में नहीं आया तो इसकी संभावना हो जाती है कि शायद इस बार ये आ जाए। ठीक है, जो क्वेश्चन हर साल आ रहा है उसकी तो पॉसिबिलिटी है, लेकिन दो साल से अगर साल लास्ट ईयर उससे पहले नहीं आया है तो उसके चांसेस और ज्यादा बन जाते हैं कि वो क्वेश्चन, क्वेश्चन इस साल रिपीट हो सकता है। तो ये क्वेश्चन, पॉसिबिलिटी है कि 2020 में इस पर कोई क्वेश्चन आ जाए, आई थिंक सो। तो group velocity and phase velocity. Next is step and graded index fibre 2016 में आया, 18 में आया, देखिए 19 में नहीं आया, तो ये भी आई थिंक मे बी इस पे कुछ क्वेश्चन 2020 में आ सकता है। स्टेप इंडेक्स फाइबर और ग्रेडेड इंडेक्स फाइबर, तो यानी कि आपको स्टेप इंडेक्स और ग्रेडेड इंडेक्स फाइबर को अच्छे से पढ़ना है, इसमें से आपको चांसेस है कि कोई क्वेश्चन 2020 में मिल जाए।
देन न्यूमेरिकल अपार्चर 2016 में आया है, 17 में आया है, 19 में आया है, ठीक है। तो न्यूमेरिकल अपार्चर से रिलेटेड देखिए क्वेश्चन में क्या है, एज इट इज क्वेश्चन नहीं मिलता कभी भी, पर उससे रिलेटेड, उसके, उससे रिलेटेड कई एक ही टॉपिक से कई सारे क्वेश्चन बन सकते हैं, तो उससे मिल, उसी टॉपिक से आपको कोई दूसरा क्वेश्चन मिल सकता है। तो न्यूमेरिकल अपार्चर को भी आप जरूर पढ़ें, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। 2016, 17, 19 तीन बार आ चुका है चार, चार अटेम्प्ट में से। कोर एंड क्लैडिंग लॉस 2016 में आया है, लेकिन लॉसेस आपको रेगुलर उसने 18 में भी पूछा है और 17 में भी पूछा है। तो 2017 में लॉसेस आए, 18 में भी आए, तो आप लॉसेस जरूर पढ़ेंगे, एक क्वेश्चन आपको लॉसेस से जरूर मिलेगा, ठीक है। और एक क्वेश्चन, एक से दो क्वेश्चन आपको लगभग टू क्वेश्चन आपको इतने पोर्शन से मिल सकते हैं, जो आपका पहला वाला चैप्टर है उससे लगभग दो क्वेश्चन आप, जिसमें numerical aperture, state index, fibre type, fibre structure, group velocity, phase velocity, wave propagation, इस सबसे लगभग दो क्वेश्चन आपको मिलेंगे। एक क्वेश्चन आपको लॉसेस से मिलेगा, ठीक है। देन स्प्लिटर्स, स्प्लिटर्स पे क्वेश्चन 2016 में भी आया, 17 में भी आया, नाइन, 18 में भी आया, मे बी 2020 में आ सकता है स्प्लिटर्स पे, और पक्का कोई ना कोई क्वेश्चन स्प्लिटर से आएगा, तो स्प्लिटर्स को भी आपको अच्छे से करना है। आप देखिए मैंने ईयर लिख रखे हैं, तो आप प्रीफरेंस, अ, इजीली देख सकते हैं कि कौन सा क्वेश्चन ज्यादा इंपॉर्टेंट। पिन डायोड देखिए हर साल आया है, चार कोई पेपर हुए हैं अभी आपके पॉलिटेक्निक में ऑप्टिकल फाइबर इंजीनियरिंग से चारों बार आया है, तो 2020 में भी हम एक्सपेक्ट करते हैं कि ये जरूर आएगा पिन डायोड। इस पिन डायोड को अच्छा पूरा सा इसकी वर्किंग कैरेक्टरिस्टिक्स और इसका कंस्ट्रक्शनल डायग्राम जरूर पढ़ लें। You will get one question I think so in that, uh, from that pin diode. Dispersion and numerical aperture measurement 2016 में भी आया, 17 में आया, 18 में आया, 19 में आया। ये भी क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है 2020 के लिए भी। मैंने वही टॉपिक यहाँ पर कंसीडर किए हैं, इसके अलावा भी बहुत सारे टॉपिक हैं, लेकिन मैंने वही कंसीडर किए हैं जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जिनको आपको पढ़ना है। केबल जैकेटिंग एंड लाइन 2016 में आया है और 19 में आया है, तो केबल जैकेटिंग एंड लाइन को अगर लाइन, लाइन को आप पढ़ लेते हो तो इससे कई मिलते जुलते कई सारे क्वेश्चनों का जवाब आप दे पाएंगे, तो ये भी कुछ कुछ इंपॉर्टेंट है। देन ब्रूस्टर एंगल केबल 2016 में आया है, तो आप, अ, इसको चॉइस में थोड़ा, अ, बाद में रखिए, बट, अ, कीजिए जरूर। कपलर्स एंड केबल्स पे देखिए 16 में, 18 में, 19 में तीनों ओवर आया, तो होप, आई होप सो कि 2020 में भी आएगा, तो ये भी काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है कपलर्स पे क्वेश्चन, कपलर और केबल पे। Then connector and splicing, connector and splicing, splicing 2016 में, 18 में, 19 में तीनों साल आया, तो इसका मतलब स्प्लाइसिंग पे और कनेक्टर्स पे आपको पक्का एक क्वेश्चन, एक से दो क्वेश्चन मिल सकते हैं, क्वेश्चन नंबर 1 या 2, ठीक है।
Then LED and photodiode, LED पर देखिए क्वेश्चन हर बार आया, 2016 में भी आया, 17 में, 18 में, 19 में, तो ये क्वेश्चन आपको 100% आई थिंक सो ये क्वेश्चन आपको जरूर मिलेगा। जैसे पिन डायोड का क्वेश्चन मैंने बताया है, हर बार आया है, उसी तरह से एलईडी का क्वेश्चन भी हर बार आया है। एलईडी का कंस्ट्रक्शन, कंस्ट्रक्शन, देन कैरेक्टरिस्टिक्स और वर्किंग, ये तीनों चीज आप अच्छे से पूरा पढ़ लें, इसको 100% आपको इससे क्वेश्चन एक मिलेगा। मोड्स ऑफ ऑप्टिकल फाइबर 2016 में भी आया, 19 में आया है, तो इसको भी आप पढ़ लेंगे कि मोड्स कौन से होते हैं। क्वांटम एफिशिएंसी 2016 में आया है और 19 में आया है, और इसके अलावा इंटरनल क्वांटम एफिशिएंसी और एक्सटर्नल क्वांटम एफिशिएंसी ये भी आए, तो क्वांटम एफिशिएंसी को आप जरूर पढ़ लें, इट्स ऑल्सो इंपॉर्टेंट। Then polarisation 2016 में आया है, तो पोलराइजेशन को आप पढ़ लें, थोड़ा सा प्रीफ्रेंस में इसे बाद में रख सकते हैं, बट हो सकता है शॉर्ट नोट्स इस पे आ जाए, तो शॉर्ट नोट्स को अकॉर्डिंग आप पोलराइजेशन को तैयार कर लीजिए। अगर शॉर्ट नोट्स आता है तो आप इसको लिख सकते हैं। Various losses in optical fibre communication 2017 में भी आया, 18 में आया है, इसलिए ये 2020 के लिए, 2019 में नहीं आया है ये, इसीलिए 2020 के लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है various losses. Then coherent system 17 में आया है, 18 में आया, तो कोहेरेंट सिस्टम को भी आप अच्छे से पढ़ लें, ये भी हमने अच्छे से पढ़ाया था आपको कोहेरेंट सिस्टम, तो इसको भी आप कर लेंगे। देन, uh, इंपोर्टेंट क्वेश्चंस टॉपिक के अंदर अगला जो टॉपिक है that is electromagnetic spectrum of light, ये केवल 2017 में आया, तो इसके चांसेस हैं कि 2020 में ये आ जाए। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम लाइट का क्या होता है। स्प्लाइसर एंड स्प्लाइसिंग ऑब्वियस है, 17 में आया, 18 में आया, 19 में आया, तो आई होप सो 2020 में भी आएगा, ये भी काफी इंपोर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है। लेजर, लेजर 2016, 17, 18 तीनों में आया, 2019 में नहीं है, तो 2020 में भी इसकी संभावना बन जाती है कि इसके चांसेस हैं कि आए, तो इसको भी अच्छे से करें। कंप्यूटर कम्युनिकेशन 16, 17, 18 तीनों में आया है, तो कंप्यूटर कम्युनिकेशन जरूर पढ़ लें। ये सारे जो टॉपिक मैं आपको बता रहा हूं, ये टॉपिक से क्वेश्चन आपको जरूर आएगा, तो आप उसको अच्छे से पढ़ लें। Then classification of optical fibre important है, 2017 में आया है, तो इसके मतलब 2020 में इसकी संभावना ज्यादा हो जाती है, तो ऑप्टिकल फाइबर, अ, के क्लासिफिकेशंस क्या है वो आप पढ़ लेंगे। Refraction and reflection of light, ये अच्छे से पढ़ लें आप इसको। Then fibre cable installation and design 2017 में केवल आया, लेकिन ऑलमोस्ट मुझे लग रहा है कि इस बार इस पर क्वेश्चन जरूर आएगा। फाइबर केबल के इंस्टॉलेशन और डिजाइन से कुछ ना कुछ क्वेश्चन आपको जरूर मिलेगा। स्नेल लॉ केवल एक बार आया है, लेकिन स्नेल लॉ पे आपका, अ, लाइट का प्रोपोगेशंस और, अ, डिपेंड करता है, तो आप इसको जरूर पढ़ लें। कोई ना कोई क्वेश्चन आपको या किसी और क्वेश्चन में इसको आपको एक्सप्लेन करना पड़ सकता है।
Structure of optical fibre 2018 में आया, लेकिन इट्स वेरी इंपॉर्टेंट, इसको 2020 में एक्सपेक्ट करता हूँ ऑप्टिकल फाइबर के स्ट्रक्चर पे शायद आपको क्वेश्चन मिलने की संभावना है, तो इसको अच्छे से पढ़ लें। ऑप्टिकल डिटेक्टर्स पे क्वेश्चन हर बार आया है, 2018 हमने लिखा है ऑप्टिकल डिटेक्टर के नाम से, but photo diode, avalanche photo diode आपका 2019 में भी आया, 17 में भी आया, तो ये लगभग 2017 भी कह सकते हैं, 2019 भी, तो ये भी काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है कि ऑप्टिकल डिटेक्टर से आपको एक क्वेश्चन मिलेगा। Then wave propagation in optical fiber communication, it's very important. ये क्वेश्चन 2020 में मैं एक्सपेक्ट करता हूँ ये जरूर आएगा कि वेव प्रोपोगेशन यानी कि, या हम ये कह सकते हैं वेव प्रोपोगेशन, या आप ये समझे टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन, ये जरूर पढ़ लीजिए। मुझे पता नहीं क्यों लग रहा है कि ये क्वेश्चन जरूर आएगा, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन क्या होता है, तो ये वेव प्रोपोगेशन उसी पर डिपेंड करता है आपका ओएफसी के अंदर। टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के कॉन्सेप्ट को जरूर पढ़ लीजिए, इट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक, फाइन। देन एवलेंची फोटोडायोड 2016 में आया, 19 में आया, तो जरूर पढ़ें एवलेंची फोटोडायोड या ऑप्टिकल डिटेक्टर जिसे हम कह रहे हैं, ये सेम क्वेश्चन है। ऑप्टिकल डिटेक्टर पूछे तो आप एपीडी को एक्सप्लेन कर सकते हैं या कोई दूसरे तरह का डिटेक्टर आप एक्सप्लेन कर सकते हैं। फोटोडायोड भी हमने कई तरह के पढ़े थे, एवलेंची फोटोडायोड भी पढ़ा था, तो या तो आप एवलेंच ऑप्टिकल डिटेक्टर पर पढ़े आए तो अगर वो स्पेसिफिक नहीं पूछा नाम लेकर तो आप कोई सा भी डिटेक्टर आप उसमें एक्सप्लेन कर सकते हैं, एवलेंची फोटोडायोड को भी कर सकते हैं। लेकिन अगर वो एवलेंची फोटोडायोड ही पूछ रहा है तो हम केवल एवलेंची फोटोडायोड को ही एक्सप्लेन करेंगे। So this is all about the important topics. तो मैं समझता हूं आपके लिए अभी तक ये टोटल, uh, ऑप्टिकल फाइबर कम्युनिकेशन का सब्जेक्ट का ओवरव्यू एक हो गया। इससे आपको थोड़ा सा रिमाइंड हो गया होगा कि क्या-क्या आपको पढ़ना है और you are able to, uh, decide that which topics you have to prefer और keep most as a most important topics, और उसके अकॉर्डिंगली आप पेपर को अटेम्प्ट करेंगे। Thanks, thanks for your passion, all the best. आपकी, आप सभी को मेरी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं कि कल से स्टार्ट होने वाली परीक्षा आपके लिए, आ, सफल रहे और आप अच्छे अंकों से उत्तीर्ण हों। धन्यवाद।